हेलो एवरीवन, आप सबका अपने यूट्यूब चैनल ncert gurukul 2020 में स्वागत है। टेंथ क्लास का हमने थर्ड चैप्टर स्टार्ट कर रखा है, जिसमें आज हम लास्ट पॉइंट कवर करेंगे, importance of Mendel's law of inheritance. इससे पहले वाले वीडियोस गाइज आपने नहीं देखे हैं तो आई बटन पे जाके देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उनका लिंक छोड़ा है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो कि मेंडल ने जो लॉ दिए थे उनकी क्या इंपॉर्टेंस है हमारे लिए, उनको देखना है आज हमें। तो सबसे पहला जो हमारा पॉइंट आता है वो क्या है, it is important to find dominant character in living organism because many harmful and lethal recessive genes are not able to express themselves in the presence of dominant gene. यानी यहाँ पर क्या है कि जो, आ, लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके अंदर जो डोमिनेंट कैरेक्टर पाया जाता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। और ये क्या करता है, जो हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, हानिकारक होते हैं और जो, आ, घातक जीन होते हैं, ग-, लेथल का मतलब यहाँ पर क्या होता है, जो हमें नुकसान पहुँचा सकते हैं, घातक जो जीन होते हैं वो क्या नहीं कर पाते, डोमिनेंट जीन की प्रेजेंस में अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। इसके बाद सेकंड आता है हमारा, gene concept was proved by Mendel's law of segregation. यानी जो जीन कॉन्सेप्ट है वो किसके कारण, आ, प्रस्तुत हो पाया है या फिर जीन नियम किसके कारण बन पाया है, सिर्फ और सिर्फ मेंडल के जो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है उसके कारण। थर्ड पॉइंट आता है हमारा, according to law of segregation one gene has two alleles. मैंने आपको, आ, इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि एलील्स क्या होते हैं। जैसे हमने देखा कि जो टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस में हमने प्लांट की हाइट ली थी, उसके हम, अंदर हमने क्या लिया था, कैपिटल टी और कैपिटल टी लिया था। तो ये क्या हो गया हमारा, होमोजाइगस हो गया। और होमोजाइगस हो गया इसका मतलब क्या है, इसके अंदर ये दो एलील्स जो हैं वो क्या है, सेम काइंड ऑफ है, ठीक है, सेम काइंड के क्या है एलील्स है, इसकी वजह से ये होमोजाइगस है। और ये पर्टिकुलर एक कैपिटल टी और एक कैपिटल टी, ये दो एलील्स हो गए। और दो एलील्स होने के बाद वो क्या कर रहे हैं, एक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। किसको, प्लांट की हाइट कैसी है, टॉल है, उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसके बाद जो फोर्थ पॉइंट आता है वो क्या है हमारा, with the help of Mendel's law we know about the new characters develop in hybrid of है कि जो मेंडल ने जो लॉ दिए थे उसके आधार पर हम ये बता सकते हैं कि जो, आ, हमने हाइब्रिडाइजेशन करवाया उससे आने वाली जो पीढ़ी है, नई ऑफस्प्रिंग है, उसके अंदर कौन से न्यू कैरेक्टर आए हैं उनके बारे में हमें पता चलता है। जैसे इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को एक छोटा सा एग्जाम्पल देके बताया था कि सबसे पहले एक डॉली नाम की एक भेड़ तैयार की गई थी, जिसमें क्या किया था, दो भेड़ ली गई थी, जिसमें एक मेल थी और एक फीमेल थी। इसमें एक के हेयर कैसे थे, सॉफ्ट थे, ठीक है, बट लॉन्ग नहीं थे और ज़्यादा नहीं थे। इसमें जो फीमेल थी इसके हेयर कैसे थे, लॉन्ग थे और बहुत ज़्यादा थे, डेंस थे, ठीक है, घने थे, ठीक है। अब दोनों का जब संकर करवाया गया या हाइब्रिडाइजेशन करवाया गया तो डॉली नाम की जो भेड़ बनी उसके अंदर ये दोनों कैरेक्टर पाए गए। यानी यहाँ क्या बताया गया है कि जो ऑफस्प्रिंग होगी उसके अंदर जो नए कैरेक्टर होंगे उसके बारे में कैसे पता चलेगा, हमें मेंडल के लॉ के द्वारा ही पता चलेगा। Useful character can be brought into same species and harmful character can be removed by the method of hybridization. यानी हम जो यूज़फुल कैरेक्टर हैं उनको हम आ, समान स्पीसीज जो हैं उनके अंदर लगातार ला सकते हैं और जो हार्मफुल कैरेक्टर होंगे उनको हम क्या कर सकते हैं, उनमें से रिमूव्ड कर सकते हैं। किस मेथड के द्वारा, हाइब्रिडाइजेशन या संकरण की विधि के द्वारा, ठीक है। संकरण जो मेथड है या हाइब्रिडाइजेशन है उसके थ्रू हम इसको कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट सिक्स्थ पॉइंट आता है वो क्या है हमारा, with the help of Mendel's law disease resistant and high yielding variety of crop plants can be developed. यानी जो मेंडल के लॉ सकते हैं, जो डिजीज़ रेजिस्टेंस है, रोग प्रतिरोधक है और जो अच्छा उत्पादन देने वाली हाई यील्डिंग जो क्रॉप प्लांट्स हैं उनको हम क्या कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। A branch of science eugenetics related with the improvement of human race is based on Mendel's law. यहाँ पर क्या बताया गया है, जो यूजेनेसिस जो ब्रांच है उसके अंदर क्या किया जाता है कि जो ह्यूमन बीइंग है उनके अंदर जो उनकी जो स्पीसीज़ है उनके अंदर इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश की जाती है। तो ये जो इम्प्रूवमेंट लाने की जो कोशिश की जा रही है या फिर ये जो यूजेनेसिस की जो ब्रांच है वो किसके कारण संभव हो पाई है, मेंडल के लॉ के कारण ही ये संभव हो पाई है, यानी इसी पर आधारित ये ब्रांच है, ठीक है। थैंक यू गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।